अपने फादर की मर जाने की खबर मिलने के बाद बेटा उन्हें मिलने के लिए जाता है तब उसे पता चलता है कि उसके आसपास के सब लोग सस्पिशेस है ये पुरा गाव का गाव ही सस्पिशेस है अब उसे लगने लगता है कि ये मर्डर है क्या ये मर्डर मिस्ट्री सॉल सकते है मूवी स्टार्ट होती है वर में हैंक को बταार होता है यह बड़े वोयेंशल आत्मी के सब लोग को शिक्षा देता है अब प्रॉल्लम होता है कि यह जो सब लोग है इस से इंफ्लोंस्ट हो चुके, उन्होंने उनकी सब जमीन जायदाद, यह सब वॉल्डर के नाम कर दी है, यह जो चर्च का उनर है, इसे लगता है, कि वॉल्डर कोछना कुछ तो गडबड कर रहा है, हैंग इस सिचुएशन को हैंडल करे, इसलिए उसने हैंग को बुलवाया होता है, हैंग भी एक करप्ठी पुलिस ओफिसर होता है, अगर कुछ पैसे मिलके या लैंड मिलके, तो यह काम कर सकता है, यह डारेक्टली वॉल्डर को जेल में डाल सकता है, और ऐसा ही होता है, हैंग वॉल्डर को क्रेशनिंग के लिए बुला लेता है, और इसके बाद उससे जेल में डाल देता है यह जाज ओनर हैंक से बात कर रहा होता है वो गहता है कि वॉल्टर बहुत ही influential है जो भी लोग उससे connect हो जाते हैं यह सब उसके गुनगाने लग जाते हैं तो लोगों से कुछ भी करवा सकता है यह जो जाज ओनर है यह भी इससे intimidated होता है हैंक उससे बोलता है कि जल से जल इस prison में ही मैं उससे मरवा दूँगा अब हमें दिखता है कि वॉल्टर को एक आदमी मारनी के लिए आता है वो उस पर चाकू चला था है पर वॉल्टर चू भी नहीं करता बहुत सारे लोग इससे मारनी कोशिश करते हैं पर कोई भी अब हैंक से बूछता है क्यों ये काम यह नहीं कर पा रहे तो इस सब कहे से इंफ्लिएंस्ट हो चुके वॉल्टर को मारना इन्हें पाप लग रहा है अब हैंक चिड जाता है और को वॉलटर को integration के लिए बुलाता है वो कहता है कि तुम लोगों को भढ़का रहे हो यह तुमारे कटपुटली नहीं हो जो तुम जो कहोगे वो मैं कर दूँगा वाल्डर फिर भी उसका जो काम होता है यह हैंग को बता देता है हैंग भी इससे इंफ्लोंस्ट हो जाता है और यह काम वो करने वाला होता है एक लड़की थी जिसका कुछ लोगों ने रेप कर दिया था इसके बाद इस लड़की को ही गाओ के बाहर रहना पढ़ रहा था वाल्डर ने हैंग को यह सब बता दिया है और हैंग को अब इने पनिश करना है इस लड़की के पास जो बायबर होती है इसे इन सब लोगों के पता नाम पता चल जाता है हैंग फिर इन सब लोगों को बहुत ही पनिश करता है Walder की पनिश्मेंट में एक जस्टिस हैंग को दिखाय देता है हैंग अब impressed हो चुका है हैंक को भी इसने influence कर दिया था और इसने realize भी नहीं किया था अब मैं दिखता है कि हैंक वाल्टर से मिलने के लिए आता है हैंक वाल्टर से कहता है कि मैं power से लोगों को influence करता हूँ उनकी मर्जी नहीं होती फिर इस जबरदस्ति में उनसे काम करवाता हूँ पर तुम्हारा वैसा नहीं है तुम लोगों को जीत सकते हो तुम्हें जो भी चाहिए वो सब तुम पास सकते हो जैसा हमने देखा है कि हैंक के करप officer है इसे land एटना वेगरा सब कुछ बहुत ही पसंद है अगर ये walder के साथ काम करेगा तो walder लोग को handle करेगा और हैंक सब कुछ जमीन वेगरा ले लेगा हैंक को जब walder को अपने team में सामिल करना होता है तो हैंक उसे कहता है तुम लोग को बदल सकते हो अगर सच में तुमें change लाना है तो तुम कैदियों को लो और उने बदल सकते हो इनका प्लान होता है कि कुछ बुरे कैदियों लेंगे और उनके साथ एक जगा पर रहेंगे उने salvation का यानि कि मोक्ष का रास्ता हो दिखाएंगे अब ये scene यही खतम हो जाता है और बहुत सारे साल अब गुजर चुक है यह में दिखता है हैंग अपने अदमियों के साथ वाल्टर के आ जाता है और वाल्टर अब बुढ़ा हो चुका था इसलिए वो मर चुका है इसके बाद necksin में हम जॉन को देखते है जॉन को डिवास हो चुका है और उसके नोकरी भी चली गई है जॉन के उपर एक केस लगी थी उसका जो प्रोस्टिक्रेटर था उसका नाम था माइक माइक ने जबरदस्ती चार्जेस उस पर लगाये थे उसे सिर्फ एक केस निप्टाना था जॉन जब माइस से बात करने गया तो माइक ने जो सब बोला उसका सब रेकॉर्ड जॉन ने कर लिया यह रेकॉर्ड माइक के सूपरियर को जॉन देकर चला गया इसी वज़े से माइक की अब बदली हो चुकी है यह दोनों एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं एक दूसरे को बहुत ही हेट करते है, जॉन की वाइफ उसे छोड़ कर चली गई है, और उसका जॉब नहीं है, तो माइक उसे चेडाता है, और जॉन माइक को चेडाता है, यह गाव में तुम्हारी बदली हो चुकी है, यह कॉल यही कतम हो जाता है, अब मैं दिखता है कि इट बॉड़ी देखता है, और फिर खाना खानी के लिए नीचे आ जाता है, अब वो हैंक के साथ खाना खा रहा होता है, हैंक के साथ और तीन लोग होते है, यह वही कैदी है, जिनको सुदार नहीं कोशिश कर रहे थे, अब यह सब भी मिडल एज्ट हो चुके है, जब यह यह सब खाना खा रहे थे, तो वॉल्टर मर चुका है, तो वहाँ पुलिस ओफिसर आयो होते है, वॉल्टर की डेट के बारे में जादा इन्वेस्टिकेशन नहीं करने वाले, यह बुढ़ा हो चुका था, तो इसी वज़े से मरा है, यह वो जॉन को कहते है, जॉन बोलता ह करता है, तो conclusion देता है, कि एक natural date थी, हैंक अब जॉन से बाती करता है, वो कहता है, कि तुम इस सब चीजे करकर हम सब लोहों को uncomfortable महसूस करा रहे हो, यहाँ कुछ भी गडबड नहीं हुई है, जॉन को अभी भी लगता है, यहाँ कुछ ना कुछ तो गडबड है, इसलिए अ तुम यहाँ रुकने वाले हो, पर फिर भी तुम इस गाव को disturb कर सकते हो, इस गाव में कोई भी changes हुए, तो इस गाव को disturb कर सकते है, जॉन को कुछ यह समझ में नहीं था, जॉन एक store में रह रहा होता है, वहाँ पर एक लड़की होती है, जुसका नाम होता है Jane, यह इस store को समालती है, और इस store के पीछे ही जॉन रह रहा होता है, राद में जॉन देखता है, जो सब prisoners थे, यह इस लड़की के पास आते है, अब इससे पैदा चलता है, यह सब राद में चलता है, इस वज़े से भोला उसे कह रहा था, कि कोई भी changes गाव में होए, तो उसे disturb कर सकते है जॉन घर की मरमत करने के लिए कुछ सामान लेता है, इंटरनेट कैफे पर जाता है, यह सब जब चीजे हो रही होती है, यह सब हैंक को पता चलती रहती है, अब जॉन ज़्यादा ही इंटरफेर कर रहा है, तो हैंक उसे राद में डिनर के लिए पुलाता है, उसे वा कहता ह कि जाने से पहले यह तुम्हारा अच्छा सा डिनर है जॉन कहता है पर मैं यहां से जाने वाला नहीं यह सब इस तोर बहुत ही चीट जाते हैं यह सब उसे समझा रहे होते हैं कि तुम यहां नहीं रह सकते हैं City का life और गाव का life अलग अलग है तुम यहाँ क्या करोगे तुम कैसे रहोगे John कहता है कि father की land है वहाँ में खिती कर सकता हो उसका decision पक्का होता है और उसे कोई भी change नहीं कर पा रहा तो Hank कहता है कि ठीक है तुम यहाँ रहना है तुम रह सकते हो इसके बाद रात में हम देखते है यह John Mike को call करते है Mike prosecutor ही है John उसे कहते है कि मेरे father मर चुके है उनके नाम पर बहुत से रिलाइन थी पर अब वो सब transfer हो चुकी है यह सब Hank के नाम पर transfer हो चुकी हो दिये John को जो सब लग रहा है यह वो Mike को कहते है इन दोनों में दुश्मनी होती है पर फिर भी Mike prosecutor है तो इसके बारे हो कुछ कर सकता है John जब Mike से बात कर रहा होता है तब हमें दिखता है कि Hank का एक आदमी उसके घर के नीचे आ जाता है उसके basement से कुछ चीजे निकाल कर वो ले जा रहा होता है जब देखने के लिए जाता है तब उसे कुछ भी नहीं मिलता basement से सब documents अगरा लेकर Hank आदमी वहाँ से निकल जाता है अब John की problem यह है कि John को पता है कि हाँ कुछ तो गढ़वड है पर उसके पास सबूत वेगरा कुछ भी नहीं है उसके घर में कोई आ सकता है इसलिए motion sensor lights हो लगाता है इसके बाद वो कुछ trick करने के लिए Hank के पास आता है John हैं से कहता है मेरे फादर की documents देख रहा था उस documents में अगर उन पर कुछ debit वेगरा हो तो मैं चुकती कर सकता हो इस document को लेकर मुझे आपकी help चाहिए यह documents मुझे उनके घर में मिले थे हमें बता है कि Hank का आदमी ही Walder के घर पर documents लेने के लिए गया था अब John ने कहा है कि documents अभी भी पाहा है तो Hank अब चिंदित हो जाता है यह सब John का plan होता है Hank का आदमी राद में उस घर में आ जाता है John जगा ही हुआ होता है और उसे spot कर लेता है John अब अच्छी से basement की तलाशी लेता है इस basement में उसे एक underground tunnel मिलता है इस tunnel से वो आगे जाता है तो Hank के एक आदमी का घर पर वो पहुच जाता है यहाँ पर Hank और उसका आदमी यह तोनों बात यह कर रहे होता है Hank का आदमी Hank को John सब को जो village में कर रहा है इस सब की report दे रहा होता है यह सब John सुन लेता है John अब फिर से basement में आ जाता है वो आने के बाद उसे एक tape recorder मिलता है इसमें उन कईदियों की गवाई होती है जो अब Hank के साथ रह रहे है इसमें से एक जो होता है उसने साथ लोग को जिन्दा जला दिया होता है और इसमें एक आदमी ने murder किया होता है Hank ने इन दोनों को deal दी थी यह सब अब जाकर village में रहने वाले है Walter को Hank के plan के बार में कुछ भी पता नहीं था Hank जैसा कह रहा है यह सब करने के लिए Walter ready था अब हैं फिर से present दिखाया जाता है और Mike अब सब investigation Hank की कर रहा है अब इसे पता चलता है कि Hank के नाम पर 23 millions की land है यह जो land थी यह सब Walter ने Hank के नाम पर की थी अब Mike को भी suspicious आता है और अच्छे से आप वो investigation करने के लिए लग जाता है अब next दिन आता है John को tunnel मिला है तो tunnel जिस room में जाता है उस room में वो पहुच जाता है यह Hank के आदमी का room होता है यहाँ उसे कुछ paperwork मिल सके कुछ evidence मिल सके इसके लिए वो ढून रहाता है तभी वहाँ Hank का आद में आ जाता है इसके पास आता है और इसके कंदे पर सर रखता है यह कहता है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हेरे फादर को हमने मारा है अभी क्या अभी तुम यहाँ से निकल जाओ जौन यहाँ से जाने ही रहा होता तो एक कील लेता है और वो जौन के पेट में डाल देता है जौन बहुत injured हो जाता है इसे मारने के लिए और एक बार एक कील उसके पेट में गुसाता है जौन नीचे गिर जाता है Hank का आदमे एक X लेता है उसे अब वो मारने वाला होता है तब जॉन वहाँ से भागने लग जाते है यह भागते भागते जंगल में आ जाते है जंगल में एक deep value होती है इस value के पास यह दोनों आ जाते है उसे उसके आद मी की body मिल जाती है हैंग भोला के साथ होता है और उसके आदमियों को ढूंड रहाता है ढूंटे ढूंटे जंगल में आता है और उसे उसके आदमी की बॉड़ी मिल जाती है जॉन को जखम होई थी वो हाइड कर देता है हैंग को बॉड़ी मिली है उसके पास वा जाता है जॉन कहता है कि मैं घुम रहा था और मुझे कुछ आवाज सुनाए दी हैंग को शक जाता है यह माइक नहीं यह किया होगा जॉन आरिक लिए हैंग के आदमी के घर पर पहुच जाता है वहाँ पर उसका बलर्ड वेकरा पड़ा हुआ है यह सब वो क्लीन करता है हैंग भी यहाँ पहुच जाता है इससे बहले कि वह जॉन को स्पॉट कर सके जॉन टनल में कुछ जाता है और अपने घर पहुच जाता है अब नेक सिन में हमें दिखता है कि जॉन माइक को कॉल लगाता है उसे जो सब हुआ है इसके बारे में उसे कहता है उसे पूछ रहा होता है क्या तुम Hank की Investigation कर रहे हो Maik केता है कि मैं तुमसे क्यों Order लो तुन्हें मेरा पूरा Career खतम कर दिया है John फिर Disappointed हो जाता है और केता है कि अब मैंने एक Murder किया है मैं अपने आपको पुलिस के हवाले कर दूँगा माईक बोलता है कि ऐसा मत करो मैं हैंक पर investigation मेंने start कर दिया और अगर तुम्हें कोई पकड़ना चाता है तो वो मैं ही हूँ एक ना एक दिन कहीं ना कहीं तो मैं तुम्हें पकड़ी लूँगा जॉन और माई एक दुसरे को hit करते हैं फिर भी एक दुसरे को help करते रहते जिस तरह से friends होते हैं इसी तरह से इनकी relationship होती है अब हम देखते हैं कि हैंक के आनमी का funeral चल रहा होता है यहाँ पर और और एक कई थी होता है जिसका नाम होता है hitman यह भी हैंक के लिए काम करता है hitman केता है कि मुझे पता है कि जौन ने किया है वो जौन को मारना चाता है हैंक केता है कि तुम उसे जाने दो मैं अपने हाथों से उसे मारना चाता हूँ जब यह दोनों बात कर रहे होते हैं तो फिसे से जौन भी आता है हैंक वहाँ से चला जाता है और Hitman और John एक दूसरे से बात करने लग जाते है Hitman कहता है तुम्हारे फादर के बारे में तुम्हें कुछ पता करना है जो भी तुम्हें पता करना है वो सब कुछ में तुम्हें बता सकता हो तुम रात में मेरे घर में आ जाओ वो उससे कहता है कि सब कुछ पता करने के बाद तुम्हें इस गाव से निकल जाना पड़ेगा Hitman को John को जल्दी से जल्दी इस गाव से बाहर निकालना होता है हमें पता है कि Hank को John के बारे में सब कुछ information available है Hank और Mike एक दूसरी की enemy है ये भी उसे पता है अब वो Mike से मिलने के लिए आता है Hank जो है ये बहुत influential है सब politicians वेगरा ये सब इसकी मुठी में होते है अगर वो चाहे तो Mike को फिर से वो promotion दिला सकता है वो Mike के पास आकर John को किसी भी चीज में अंदर डालने के लिए बोल रहा होता है Mike केता है कि वो मेरा शिकार है और उसे एक पोल से बंदा देता है हिट मैन उसे मारने के लिए कुछ टूल्स लेने के लिए जाता है John के पास एक लाइटर होता है ये लाइटर को घास में डाल देता है जिस हाउस से वो बंदा हुआ है ये लकडी का बना हुआ है आग लगने से ये सब हाउस जलने लग जाता है जब हिट मैन घर के पास आता है तो घर में उसके सब को चीज़े होती है उसके important documents होती है ये सब लेने के लिए वो अंदर जाता है जब ये अंदर जाता है तो John को help करने के लिए Jane महा जाती है उसे वो पोल से छुडवाती है और जब हिट मैन अंदर होता है तो उस पर सब लकडिया वगरा गिर जाती है वो जल कर वही मर जाता है जब हैंग इस सब को देखता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है Jane John को लेकर अब गाव से बाहर जा रहे होती है Jane कहीं दिखने रही तो हैंग Jane को कॉल करता है Jane सब को सच-चच बता देती है कि उसके साथ John है हैंग उसे जल्दी से घर आने के लिए कहता है जब Jane घर पर आती है तो हैंग के साथ उस होती है यहाँ में पता चलता है कि इन दोनों में सम्मंद है हैंग उसे जोर से स्लैप करता है उसे लगता है कि यह John से एट्रेक्टेड है John injured था इसलिए वो सीटी को होस्पिटल में होस्पिटल में विलेज को ओफिसर जो हैंग के लिए काम करता है वो अब John को लेने के लिए आता है माइक फिर थोड़े समय बाद वहां आ जाता है और जॉन को बचा लेता है माइक के पास हैंग के बारे में बहुत सारी इन्फोर्मेशन अब एवलेबल है माइक अभी भी यह जो पूरी सिचुएशन है इसे समझ नहीं पा रहा इसलिए अब वो John के साथ विलेज में आ जाता है विलेज में आने के बाद هैंग इससे बात करता है वो उसकी मदर खा रहती है इसके बारे में उसे क्हेता है हैंग माइक को सला देता है तुम्हारी मदर का जो फ्लैट है यह तुम जल्दी से बेश दो वरना वहाँ cemetery आने वाली है यसे धमकी दे रहा होता है यह अगर उसने Hank का माना नहीं तो उसकी मदर को मार डालेगा Mike केता है तुमसे डरता नहीं और यह वहाँ से चला जाता है नेक सिन में हम देखते हैं कि John के घर पर Mike होता है यह सब situation figure out कर रहा होता है तब हैंग का आदमी जो भोला है यह वहाँ मिलने के लिए आता है इसके सब फ्रेंड्स मर चुके है इसे डर लग रहा होता है कि जौन इसे भी मार देगा यह सब कनफेजन करने लग जाता है यह कहता है कि हैंग मुझे जो सब बताता था वही में करता था यह बदाने बदाने में कहे जाता है कि Hank जो है यह सब पॉलिटिशन को पैसे देता है लोगों से जबर्दस्ते वो लैंड बाय कर लेता है उन्हें पूरे पैसे भी यह नहीं देता यह जो सब कैदी है जो Hank के साथ रह रहे है यह वही काम करते है लोगों को जाकर ढराना थमकाना और उनकी सब लैंड ले लेना Hank पकड़ाना जाए इसलिए सब पॉलिटिशन को पैसे दे कर आता है माई का पुलिस कमिशनर है इसे भी वो पैसे देता है अब हम देखते हैं कि भोला जब इनसे बात कर रहा होता है तो Hank डनल में होता है सब बाते इनकी सुन रहा होता है निक्स जे Hank भोले को बुलाता है उसे कहता है कि तुम मेरी सब को सुनते थे मैं जो सब तुमसे कहता था वो भीना question के तुम करते थे मैं कभी-कभी तुम्हें मारता था पर तुम्हारा innocence preserve करने के लिए ही मैं करता था Hank और भोला ये दोने एक उची जगा पर होते है तो Hank वहाँ से उसे गिरा देता है दूसरे दिन John जब ये dead body देखता है तो Mike को call लगाता है वो कहता है कि आप वो बदला लेने वाला है अब सिर्फ आख के बदले आख ही होगा Mike को से समझा रहा होता है पर ये समझता नहीं John गुसे में अब Hank के पास आजाता है Hank खाना खा रहा होता है Hank उसे कहता है तुम्हें मेरी स्टोरी जाननी है उसे बेटनी के लिए बोलता है अब हमें फ्लैश बैक में Hank वाल्टर और जो कईदी है जब विलेज में आ गए थे तब क्या होगा था ये दिखाया जाता है जब ये सब यहां आ गए तो वाल्टर इंफ्लून्शल था ही वाल्टर के इंफ्लून्स में इस गाओ के सब लोग आ गए वाल्टर की वज़े से Hank और सब आत्मियों को सब वेजी खाना पड़ता था Hank को यह पसंद नहीं आता था Hank उसकी मर्जी के खिलाब जाकर कुछ भी खाकर आता था वाल्टर ने जब इससे बात करने चाहिए तो Hank बोला कि जो सब लोगों के साथ हम रह रहे है यह सब डेविल है हम इसे चेंज नहीं कर सकते हमें इने खुश रखना पड़ेगा वाल्टर को लगता है कि इन आदमियों को अभी भी हो चेंज कर सकता है वो एक कैदी के बात जाता है उससे कहता है कि किस तरह के आदमी तुम बनना चाहते हो यह कैदी इस चीज को समझता नहीं और जिस तरह से है उसी तरह से हो रहना चाहते है यानि कि वाल्टर अब किसी को भी बदल नहीं पाएगा इसके बाद हैंग लोगों के पास जाता है उनकी जो सब जमिने होती है यह जबरदस्ती हो ले लेता है या जो सब illegal चीज़े हो गरता है तो वाल्टर का काम होता है कि लोगों को शान्द रख पाए और वाल्टर यह सही से कर भी रहा होता है जब हैंग जबरदस्ती इसे लैंड ले रहा होता है तो वाल्टर यह देख लेता है वाल्टर अब इसे कोजवे बोलता नहीं पर रात में वो हैंग को मारने के लिए आता है हैंग साउदान हो जाता है सब कैथी यह देख लेते है ये Walter का कहते है कि तुम हमसे कुछ भी different नहीं हो अब यह ही उनको जो story बता रहा होता है ये stop कर देता है उसे बोलता है ये Joseph तुम्हारे father के साथ हुआ था ये सब मैं तुमें बताऊंगा पर आप मैं tired हो तुम कल आना इसके बाद हम देखते हैं ये माईक Joseph इन्वेस्टेशन कर रहा होता है इस इन्वेस्टिकेशन में उसे बहुत सारे ट्रबल आता है हैंक के उपर Joseph फाइल से इनको जब वो access कर रहा था तो इसका उसे access नहीं मिला उपर से भी इसका pressure बढ़ रहा है ये case उसे छोड़ने के लिए सब उसे pressurize कर रहे है माईक ये case छोड़ सकता है पर तभी उसे मिलने के लिए Jane आती है Jane आकर उसे कहती है कि क्या तुम्हें judge के बारे में पता है इस judge में incident हुआ था यह हमें आगे बता चलेगा John जब घर पर होता है तो उसे भी मिलने Jane आती है उसे और भी चीज़ों के बारे में कहती है flashback में हमें दिखाया जाता है कि Walter अपने son यानि कि John को call करता है John उसे कुछ भी बात नहीं करना चाता क्योंकि John को छोड़कर Walter चला गया था John को देखने के लिए भी कभी Walter नहीं गया था John और Walter में अच्छे एक relationship नहीं थी पर फिर भी Walter उसके फादर थे जो सब वो कर रहा था अपने फादर के लिए ही कर रहा था Walter ने Jane को help की थी Jane का जिन लोगों ने rape किया था इन सब को उसने punish किया था Jane भी Walter के साथ ही आ चुकी थी और उसे गाव में रहती थी एक रात Jane के पास Hank आया Hank ने उसे बोला कि अब वो Walter को मारने वाला है उसे पुछता है कि पुरा गाव मेरे साइड परे पर फिर भी तुम क्यों Walter के साइड परो Jane के थी है कि उसने मुझे बचाया है Hank केता है Hank केता है कि तुम्हें तो मैंने बचाया था Jane बोलती है कि तुमने तो सिर्फ रिवेंज लिया था एक चुन में मुझे तु Walter नहीं बचाया था Hank फिर Jane को ब्लेकमिल करता है वो खेता है कि Walter को मैं मार दूँगा पर तुम उसे बचा सकती हो Hank अब Jane से relationship रखने लग जाता है Hank के जो सब आदमी है वो भी रात में Jane के पास आते है John को भी ये सब सुनकर बुरा लगता है रात में हम देखते है कि John और Jane ये दोनों Hank के पास आ जाते है Hank ने उन्हें बुलवाया था अब John को उसके फादर के साथ क्या हुआ है ये पता जल सकता है John के पास नाइफ होती है पर Hank के पास गण होती है वो John पर ये गण लगा रहा होता है तब पुलिस ओफिसर सब वहाँ आ जाते है Mike को पर प्रेशर होता है वहाँ नहीं जाए पर फिर वहाँ पोच जाता है Mike Hank को कहता है कि तुम अंडर अरेस्ट हो वो उससे लेकर जाना चाता है पर Hank कहता है तुमारे पास मेरे अगेंस्ट कोई भी सबूत नहीं है Mike ने ओलरेडी सब गाओ पर छापा डाला होता है जहाँ भी Hank के सब डॉक्मेंट से यहाँ वरो पोच गया होता है Hank के जहाँ डॉक्मेंट रखे हुए है वहाँ Hank का पुलिस ओफिसर पोच जाता है तब केरोसीन वगेरा वहाँ डालता है और इसको आग लगा देता है दूसरे पुलिस ओफिसर इसे पकड़ लेते है पर यह अपने आपको भी आग लगा लेता है यह सब चीज जो हुई है यह माईक को पता चलती है जो पुलिस ओफिसर मरा था यह Hank का ही बेटा था Hank यह देखकर हसने लग जाता है उसका बेटा मरा है इसका उसे कुछ भी गम नहीं होता इसके खिलाब कोई भी सबूत नहीं है इसकी खुशी उसे होती है अब Hank John के फादर के साथ क्या हुआ था यह सब उसे बताने लग जाता है वो John को कहता है कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारे फादर इनोसन थे पर इसा कुछ भी नहीं था उन्होंने चर्च में जो सब लोग थे इन सब को मार ड़ा था उन्होंने उन्हें पॉईजन कर दिया था तब ही Jane बात करने लग जाती है Jane कहती है कि जैसा हुआ था इसा तुम नहीं बता रहे हो रियालेटी कुछ अलग ही है Jane फिर बोलती है कि हम चर्च में गए थे पर वहाँ से जल से हम निकल गए थे Hank जब हमें लेने के लिए आया तो Hank के कान पर खून था Hank के पास एक पेसो से भरा हुआ बैक भी था इसका मतलब है पेसो के लिए Hank ने चर्च के सब लोग को मार दिया था वाल्टू को यह सब पता था पर वाल्टा को कुछ भी कर नहीं पाया जब वह हैंक को देखता था तो उसे गिल्टी महिसूस होता था अब जेन हैंक से कहती है कि तुम्हें क्या लगता है तुम्हारे सब जो डॉक्मेंट्स थे जो सब illegal activity थी यह सिर्फ उसी go down में थी उसके पास और भी कुछ डॉक्मेंट्स होते है जिससे हैंक को गिल्टी करार दिया आ जा सकता है हैंक के पास अब और कोई भी चाल नहीं हो थी वो सब को बाहर जाने के लिए कि लिए कहता है वो कहता है कि वो ready होना चाहता है इसके बाद सब बाहर चले जाते है और वो अपने आपको गोली मार लेता है अब कुछ समय गुजर चुका है जॉन अपने शेहर में चला गया था और अपने फादर के गावब में वो फिर से आ रहा है वो फिर माइक को कॉल करता है माइक का भी अप्रमोशन हो चुका होता है यह दोनों एक दूसरे को congratulations करते है माइक कहता है यह तुम भी अब ज़्यादा trouble में नहीं आये हो तुम्हें भी मुझे congratulations करना चाहिए इन दोनों में बहुत अच्छी दोस्ती अब हो चुकी होती है यह दोनों फिर से मिलने वाले होते है और डिनर करने वाले होते है अब हमें दीखता है कि जॉन जब गावब में पहुचता है यहां हम देखते है कि जेन अब गाव की chief हो चुकी है हैंक की जगा उसने ले ली है अब जॉन को फोन कॉल याद आता है उसके फादर मर चुके है तो इसका फोन कॉल जेन नहीं किया था जेन ने उसे बताया है कि उसके फादर मरे थे वो नैचरल डेट से मरे थे एक्चुल में जेन को हैंक से बदला लेना था इसी वज़े से उसने जॉन को कॉल किया था उसे पता था कि जॉन को लगेगा उसके फाइदर की डेथ नहीं थी तो वो मर्डर था इसी वज़े से वो इनिस्टिकेशन करेगा और हैंक हर्ट होई जाएगा जैसा उसका प्लान था ऐसा ही हुआ है अब जेन इस गाव की चीफ बन चुकिया उसे अच्छी सी पोजिशन में मिल चुकिया और उसने रिवेंज भी ले लिया है अगर हम इस मूवी में देखे तो वो वाल्टर एक बहुत ही अच्छा आद्मी था वो सब चीजे अच्छे से करना जाता था पर हैंग को हमेशा से लालश था उसने वाल्टर को मैनिपिलेट किया और अपने काम के लिए उसे यूज कर लिया वाल्टर कभी उसे बदला नहीं ले पाया जैन कभी फायदा हैंग ने उठाया था जैन अभी भी यंग थी वो कुछ ना कुछ तो करी सकती थी इसलिए उसने सब कुछ प्लैन किया जैन के प्लैन में जॉन मैनिपिलेट होता रहा और हैंग से उसने बदला ले लिया हमने मूवी में देखा है कि वाल्टर को एक सेंस आप जेस्टिस था कुछ भी गलत उसे पसंद नहीं था उसी तरह से सेंस आप जेस्टिस जेन के पास है वाल्टर जोसप चाहता था कि अच्छी तरह के से लोगों को गाइड किया जाए अच्छी तरह के से वो एक जगा पर रह सके यही सपना उसका आप जेन कम्प्लीट कर रही है यही यह मूवी इंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सरी इसी मूवी इस लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइक बद दिजिए और बेल नुटिवेशन आइकोन दबाना में मत भूले है हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे है